करते हैं कि time and tense होता क्या है। कभी आपने सोचा है time and tense के बारे में? Time and tense का Basic Class, एक्चुअली टेंस आप बचपन से पढ़ रहे हो और बचपन से time and tense पढ़ते हैं, लेकिन जब भी हम स्पीकिंग करने का प्रयास करते हैं, राइटिंग करने का प्रयास करते हैं, जब भी आप ग्रामर पे जाते हो, एग्जाम में जाते हो, तो time and tense topic से मैं हेडिंग बना लेता हूँ। Time and tense आज हम लोगों को पढ़ना है। Time and tense आज हम लोगों का टॉपिक है। और time and tense topic जब आप पढ़ना प्रयास करते हो, जब भी आपने प्रयास किया है पढ़ने का, जानने का, तो क्या कभी आपने सोचा है कि time and tense topic कितना इंपॉर्टेंट है? अगर आप एग्जाम की बात कर लो तो आपके एग्जाम में ध्यान रखना, आपके एग्जाम में अब आप कहोगे सर आप कमेंट नहीं ले रहे हो, तो मैं आपको बताऊं बच्चे, आप सभी अच्छे बच्चे हो, सब पढ़ रहे हो और सारे बच्चे का जैसे भी कमेंट है आप आ, आ, पढ़ाई पे ध्यान दो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि अगर मैं आपके कमेंट भी लेता रहूँगा, पास्ट परफेक्ट पढ़ा दो, अब बच्चे कमेंट कर रहे हैं, देखो anchor Sarvesh Dubey sir past perfect पढ़ा दो। अब आप खुद बताओ कि मैं अगर पास्ट परफेक्ट पढ़ाऊंगा तो शुरुआत कहाँ से करूंगा? वो हमने बीच में लाइव चला दिया तो आ, आप लोगों ने बंद करवा दिया था कि सर ये पुराना ये पुराना, आज मैं नया दे रहा हूं आपके लिए, तो आप कह रहे हो कि पास्ट परफेक्ट पढ़ा दो। कह, मेरे कहने का सेंस है कि आप जो भी सीखो ना, एक सिस्टम से सीखो। अब देखो यहाँ पे सोनू गार्जियन, रोचा यादव, अब बहुत सारे बच्चों का कमेंट बहुत लगातार तेज से जाता रहता है। अब हालांकि मैं रोक करके देख भी रहा हूँ, गोपाल, सिद्धार्थ, नीरज, है ना, ये सब कमेंट हैं। तो आप करना क्या है वो जानो कि सबसे पहले जो आज मैं आपके लिए Basic Class दे रहा हूं, time and tense, अब हमने 10 दिन लगातार आपको करने का प्रॉमिस किया है, तो लगातार मैं 10 दिन आपको मैं दे रहा हूं, राइट। अब 10 दिन लगातार आप मेरे साथ पढ़ते रहो, आपको मैं गारंटी, गारंटी लिया हूं कि आपको सिखा दूंगा। तो जब आपको सिखाने की गारंटी ली है मैंने, तो आप शुरुआत से शुरू करो ना। जब हम बेसिक से पढ़ा ही रहे हैं आपको, तो टेंशन किस बात की, राइट। तो आज जो हम लोग पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए कल हमने आपके फर्स्ट क्लास दिया था, तो कल आपने फर्स्ट क्लास में हमने बस एक इंट्रो दिया था कि भाई देखो ए इंग्लिश का जन्म होता है वॉवेल साउंड यहाँ से, कॉन्सोनेंट साउंड यहाँ से काम किया था। अगर आपने फर्स्ट नहीं देखा कोई बात नहीं, आज देख लेना। आज time and tense की पहली क्लास है, लेकिन मैं जो पढ़ाऊंगा, हमने कल भी कहा था, आज फिर कह रहा हूं कि अगर आपके पास पेन एंड पेपर नहीं है तो घर जाएं, लेकर के आए, मैं कंप्लीट पढ़ा रहा हूं, जितने देर पढ़ाऊंगा कंप्लीट पढ़ा दूंगा। इससे आप सीखने को मौका मिलेगा। अगर नहीं तो अगर सिर्फ देखना चाहते हो तो वीडियो को दोबारा फिर से पढ़ लेना, कोई इशू नहीं है, फिर दोबारा कर लेना। चलिए वापस आते हैं। आप आराम से शांति से बैठ के पढ़िए, अच्छे बच्चे की तरह, सारे बच्चे बहुत अच्छे हो आप, ठीक है, बदमाशी नहीं करना, आप सब शांति से बैठ के पढ़ाई करो। देखो time and tense की बात करें, अब time and tense पहले इस वर्ड को, इटसेल्फ वर्ड को समझने का प्रयास करो। Time and tense बचपन से हम लोग क्या पढ़ते हैं, टाइम, टाइम। आज हम पढ़ रहे हैं time and tense बोथ। प्रश्न उठता है कि time and tense, ये time and tense दो क्या चीज होता है भाई? क्या टाइम अलग है, टेंस अलग है, ये होता क्या चीज है? तो time and tense ये दो टर्म आता है, दो वर्ड आता है। तो टाइम शोज to the meaning of the sentence, whereas tense shows to the structure of the sentence. यानी टाइम जो है ना, time concern with the meaning and tense concern to the structure. यानी टाइम जो है मीनिंग को शो करता है और टेंस जो है वो स्ट्रक्चर को शो करता है। अब प्रश्न उठता है कि सर इसको लिखवा दीजिए, तो जब आप देखिए बोर्ड पे आप लिखना चाहते हैं लीजिए time and tense. हम यहाँ पे कंसर्न दिया आपको कि टाइम शोज, यानी कि the word time is always concern with the meaning of the sentence. यानी टाइम वर्ड जो है ना इस सेंटेंस के मीनिंग को शो करता है। मीनिंग का मतलब क्या है समझाऊंगा आपको, एग्जाम्पल देकर समझाऊंगा। अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो आप कह सकते हो कि time and tense जस्ट हमने बात करा अभी आपको, एक आराम से एक एग्जाम्पल लेते हैं। पहले आपको हमने एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लिया आपके लिए कि टेस्ट मैच, देखो आराम से सीखो, टेस्ट मैच कल, टेस्ट मैच कल शुरू होगा। देखिए गौर से, टेस्ट मैच कल शुरू होगा। मेरे दोस्त समझने का प्रयास करते हैं, टेस्ट मैच कल शुरू होगा। अब आप मुझे बताओ कि टेस्ट मैच क्या है? सब्जेक्ट है। अब आप कहोगे सर सब्जेक्ट क्या है, तो ये मैं पीछे पढ़ा चुका हूं, अगर फिर कहोगे तो एक दो दिन में फिर से पढ़ा दूंगा, बेसिक पार्ट है। तो टेस्ट मैच सब्जेक्ट है। दुनिया का कोई भी सेंटेंस का जो वर्ब लेता है वो सब होता है सब्जेक्ट। कहोगे सर वर्ब तो सब लेता है, तो दुनिया का हर नाउन, दुनिया का हर प्रोनाउन, दुनिया का हर वो चीज जो आप देखते हो, सुनते हो, समझते हो, सब हो सकता है सब्जेक्ट। जैसे कलम, कलम से लिखते हैं, कलम हो गया सब्जेक्ट, कलम टूट गया, कलम है सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, इसके बारे में चर्चा मैं करूंगा आगे। बहुत सारे लोग एक पता क्या कहते हैं कि हु से प्रश्न करो, जो जवाब मिल जाए वो होता है सब्जेक्ट। हमने क्या टेस्ट मैच कल शुरू होगा, अब यहाँ पे हु से कहां से प्रश्न करें भाई कि हु से प्रश्न करेगा, तो ये उल्टा पुल्टा कॉन्सेप्ट ना पढ़ो और ना किसी को बताओ। सिंपल बात यह है कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा, टेस्ट मैच सेंटेंस का सब्जेक्ट है, सेंटेंस का शुरुआत कर रहा है, एक्शन ले रहा है, अब कल शुरू होगा। अब मैं मुद्दे पे आता हूं, time and tense की बात कर रहा हूं। अब आपसे कोई पूछेगा कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा, बताइए इस सेंटेंस का टाइम क्या है, आपसे पूछ रहा हूं मैं। आपसे कोई व्यक्ति पूछे कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा, इस सेंटेंस का टाइम क्या है, दो वर्ड है time and tense. वापिस आऊंगा डेफिनेशन पे, लेकिन पहले आप सेंटेंस के अर्थ को समझिए, जल्दीबाजी वाला काम मत करिए, आराम से पढ़िए। दस दिन का टाइम दिया हूं आपको, सिखाने का गारंटी लिया हूं, तो दस दिन तक आपको हिलना नहीं है, पेन पेपर लेकर बैठिए आराम से और मेरे साथ पढ़ने का प्रयास करिए। ना अंग्रेजी आप बार बार पूछिए, बीच बीच में कमेंट में लूंगा। यहाँ पे हमने आदमियों को बिठा दिया है सोशल डिस्टेंसिंग करके, ताकि मुझे बताएगा कि आपको क्या समस्या हो रही है। मैं एक बार को चार बार बोलूंगा, कहीं दिक्कत हो, जैसे मैं क्लास में पढ़ाता हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं वैसे ही पढ़ाने का आपको, ताकि आपको समझ में आ जाए। हमने बीड़ा उठाया है कि भाई कुछ मदद हो जाए हमारे हिंदुस्तान के सारे स्टूडेंट्स का, तो ताकि time and tense में दिक्कत ना हो। हमने कहा बेटा टेस्ट मैच कल शुरू होगा, राइट। अब टेस्ट मैच क्या हो गया, सब्जेक्ट। कल, कल क्या है, कल सोर्स टाइम, राइट। अब कल का मतलब टाइम क्या है इसका, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। क्या टाइम है, तो जा-, जाहिर सी बात है कल शुरू होगा, आने वाले टाइम की बात कर रहा है, इसका मतलब कि टाइम इसका फ्यूचर होगा।
यानी कि टाइम इसका फ्यूचर कहा गया, इसलिए हमने कहा था कि time shows to the meaning of the sentence. अब प्रश्न उठता है क्योंकि मीनिंग आपने सेंटेंस के मीनिंग के आधार पे आपने फ्यूचर कहा, राइट ना कि आप कहोगे नहीं सर गा गे गी था ना सर इसलिए हमने फ्यूचर कह दिया, गलत कॉन्सेप्ट। गा गे गी से फ्यूचर नहीं होता। अगर बात समझ पा रहे हो ना, अभी एग्जांपल और दूंगा आपको। हमने कहा टेस्ट मैच कल शुरू होगा, ये गागे गी, अगर मैं ये बोल दूं कि टेस्ट मैच कल शुरू होने जा रहा है तो कल यहां भी क्या फ्यूचर ही टाइम है। तो टाइम ऑलवेज कंसर्न कि प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर। आप सेंटेंस के मीनिंग को पढ़िए और मीनिंग को पढ़ के आप आइडिया लगाइए कि भाई प्रेजेंट है कि पास्ट है कि फ्यूचर है। तो हमने टाइम का आइडिया कि फ्यूचर है। अगर कोई व्यक्ति पूछे कि भाई इसका टेंस क्या है, अगेन I can ask कि भाई इसका टेंस क्या है, कहोगे सर टेंस भी फ्यूचर, आप बचपन से टेंस ही तो पढ़ते आए हो, आपने टाइम तो कोई पढ़ा ही नहीं। तो tense is not a future, tense यहाँ फ्यूचर नहीं होता, टेंस फ्यूचर होगा भी नहीं और टेंस फ्यूचर होता भी नहीं है। टेंस दो ही प्रकार के होते हैं, प्रूफ करूंगा, जस्ट अभी राइट डाउन, राइट। अब यहाँ देखो टेंस, अब यहाँ पे टेंस क्या है भाई, ध्यान दीजिए। तो टेंस कहोगे सर फ्यूचर है, कल शुरू होगा, गलत कॉन्सेप्ट। यहाँ पे टेंस इसका प्रेजेंट। अब यहां पे मैक्सिमम बच्चों को कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, मैक्सिमम बच्चे फंस गए कि भाई ये दो चीज कैसे हो गया, टाइम फ्यूचर और टेंस प्रेजेंट, ये कैसे हो गया सर, ऐसा तो हमने आज तक पढ़ा ही नहीं कि टेंस फ्यूचर है, टाइम फ्यूचर है और टेंस प्रेजेंट है, ऐसा तो कभी होता ही नहीं सर। अभी मैं प्रूफ करता हूं, इसलिए मैं आपको पहले एक एक टर्म समझा रहा हूं। टेस्ट मैच कल शुरू होगा, इसको आप एज it is screenshot ले लो ताकि दोबारा फिर से मैं समझा सकूं। अब दोबारा समझाने के लिए फिर से वापस आऊंगा, लेकिन इसको आप अपने ऊपर रख लीजिए, अपने पास रख लीजिए कि सर ने बताया कि टाइम शो। अब यहां बोर्ड पर ध्यान दीजिए, हमने आपको क्या सिखाया भाई कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा। अब बोर्ड पर ध्यान दीजिए कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा, आपने देखा यहां। अब यहां देखिए टेस्ट मैच कल शुरू होगा, राइट बच्चे। अब यहां पर मैं लिखा कि time and tense दो वर्ड है। Time, the word the word time is always concerned with the meaning of the sentence. यानी जब हम सेंटेंस पढ़ते हैं तो उसके मीनिंग को हम देखते हैं कि भाई उसका मीनिंग कहाँ कंसर्न कर रहा है। तो हमने सेंटेंस में देखा कि मीनिंग इसका फ्यूचर कंसर्न कर रहा है कि घटना फ्यूचर में घटा है, इसका मतलब कल की घटना क्या है, फ्यूचर है, इसका मतलब है कि फ्यूचर टेंस का सेंटेंस फ्यूचर टाइम का सेंटेंस है। अब टेंस क्या कहता है सर, तो टेंस हो, देखिए बोर्ड पे कि the word tense is always concerned with the form of the verb। यानी फॉर्म ऑफ द वर्ब क्या कहता है सर, यानी कि टेंस जो है ये वर्ब के फॉर्म को शो करता है। अब वर्ब के फॉर्म आई होप आपको याद होगा, वर्ब के फॉर्म आपको फाइव आपको याद होंगे, पांच वर्ब के फॉर्म आप जानते होंगे, नहीं जानते तो पहले मैं वर्ब के फॉर्म पढ़ा देता हूं, तब मैं टेंस में आगे खेलूंगा। अब जब बोर्ड पे ध्यान देते हैं, दो कॉन्सेप्ट यहां पे बोर्ड ध्यान दीजिए।
हमने कहा कि टेस्ट मैच कल शुरू होगा, टाइम फ्यूचर टेंस प्रेजेंट। अब लगे हाथ बोर्ड पे जरा ध्यान दीजिए, मैं इसकी बात आपको फिर से प्लस कर दूं, जरा बोर्ड पे ध्यान दीजिए। हमने यहाँ पे दो बात कहा, time and tense. इसका मतलब हुआ बच्चे कि जो आपका टाइम है, समझिए बढ़िया से आराम से, ये जो हम लोगों का टाइम है, टाइम, ये टाइम क्या शो करता है, इसको जरा देखने का प्रयास करते हैं। टाइम जो है बेटा, ये टाइम तीन तरह के होते हैं, टाइम प्रेजेंट, टाइम पास्ट और टाइम फ्यूचर। टाइम प्रेजेंट भी होता है, राइट, और टाइम पास्ट भी होता है और टाइम फ्यूचर भी होता है। ठीक है बालक, यानी टाइम जो हम लोगों का है प्रेजेंट भी है, पास्ट भी है और फ्यूचर भी है। देखते रहिए आराम से, मैं सबको बोल्ड कर दे रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो, आप समझते रहें फटाफट। देखिए, यानी तीन तरह का टाइम हुआ, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। तीन टाइम हुआ है, present tense, present time, past time, future time. अब यहीं पे बात मैं करूं टेंस का, ध्यान दीजिए बोर्ड पे, यहीं पे बात करूं मैं टेंस का, बड़े आराम से पढ़िए। तो टेंस आपके पास दो ही है बेटा, टेंस कितने हैं? दो। एक टेंस होता है प्रेजेंट और एक टेंस होता है आपका पास्ट। ध्यान दीजिए, टेंस दो ही प्रकार के होते हैं। एक टेंस हमने कहा पास्ट, पहले मैं प्रेजेंट ही देता हूं, एक टेंस कहा हमने प्रेजेंट और एक टेंस हमने कहा पास्ट। फ्यूचर नाम का कोई टेंस नहीं होता। इस बात को आप लिख लीजिए, प्रूफ करूंगा, घबराइए नहीं। जो बच्चे गांव से मुझे देख पा रहे हैं, जो मुझे दूर दराज से देख रहे हैं, या जो लोग मुझे अगर टीचर देख पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैं उनको प्रूफ कर दूंगा, घबराएंगे नहीं आप। आप कोई भी व्यक्ति हो, आपको घबराना नहीं है। सबसे पहले बताऊं, मेरा एक बैकग्राउंड रिसर्च का पार्ट रहा है, इसलिए आपको चिंता करने की बात नहीं है। टाइम तीन है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, और टेंस दो ही होता है, प्रेजेंट और पास्ट। अब आप कहो, कह सकते हो, हो सकता है कि आप गांव के लोग हैं, बहुत सारे पुराने पढ़े लिखे हो, किताब बहुत पुराना हो, या आप कोई टीचर भी देख पा रहे हो इस वीडियो को, तो उनको भी लग रहा हो कि भाई कैसा तो हो ही नहीं सकता, हमने तो बचपन से तीन टेंस पढ़ा है, ये तीन टेंस पढ़ा है तो ये कैसे हो संभव? संभव ही नहीं है सर, हमने तो आज तक तीन टेंस पढ़ा, present tense, past tense, future tense. आप टाइम तीन बता रहे हैं, टेंस तो दो ही बता रहे हैं सर, ये तो झगड़ा हो जाएगा सर मार्केट में। किताब में लिखा था तीन टेंस, आप तो किताब के बियॉन्ड जा रहे हैं सर। बिल्कुल जा रहे हैं। धर्मेंद्र सर किताब को कटवा देते हैं। मेरे यहाँ स्टूडेंट बच्चा पढ़ता है, मैं कहता हूँ किताब को काटो, फाड़ो, फेंको, किताब किताब से अंग्रेजी नहीं आता, किताब से नहीं, धर्मेंद्र सर पढ़ा रहे हैं ना, यही अंग्रेजी आएगा। इसी को सीखिए, इसके खिलाफ जो किताब बोलता है उसको काट दीजिए। किसको? किताब को। ठीक है, चलिए, तो टाइम प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, और टेंस प्रेजेंट और पास्ट। अब कहोगे सर आपकी बात मैं क्यों मान लूं, आप इसको प्रमाण दीजिए। अभी जस्ट प्रमाण प्रमाण देता हूं बोर्ड पर, आप बोर्ड पर लगे रहिए फटाफट। इसको मैं मिटा दूं फटाफट जल्दी से। चलिए बहुत सुंदर, अब इसको मिटा रहा हूं। अब देखिए बोर्ड पे हमने दो चीज लिखा, समझने का प्रयास करिएगा। हमने यहाँ पे आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि आखिर टाइम का मतलब क्या है, टेंस का मतलब क्या है। टाइम का मतलब समझा मीनिंग, यानी कोई भी सेंटेंस हम बोलते हैं, यानी जो टाइम होता है वो आपके माइंड सेट को पहचानता है। मैं कहूंगा कि मैं तुमसे मिलूंगा तो माइंड ने कहा फ्यूचर का है। मैंने कहा मैं तुम्हें देख रहा हूं, इसने कहा सर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का है। मैंने कहा मैं खा रहा हूं तो अभी एक्शन हो रहा है। यानी कि जो टाइम है ना वो एक्शन से रिलेट करता है। टाइम जो है वो एक्शन को लेता है। और टेंस का मतलब क्या होता है वो जानो। टाइम जो होता है बेटा, ये टाइम जो है वो एक्शन को लेता है और एक्शन का मतलब कहीं ना कहीं वर्ब होता है, लेकिन यह वर्ब रिलेट करता है टाइम को, लेकिन वर्ब के साथ जब तक नहीं मिलेगा तब तक काम नहीं होगा। इसको एक मिनट के लिए यहीं पे छुपाओ और तुरंत लिखता हूं। पहले जानते हैं कि ये टेंस क्या होता है, फटाफट देखिए जल्दी से। ये टेंस क्या होता है जल्दी से देखिए फटाफट। ये टेंस जो होता है, इस टेंस का रियल मीनिंग पता है क्या होता है? वर्ब। देखिए गौर से, टेंस का रियल मीनिंग होता है वर्ब। कहोगे सर कैसे? मैं समझाता हूं। टेंस के 90% क्वेश्चंस वर्ब टॉपिक मिलता है और वर्ब टॉपिक के 90% क्वेश्चंस टेंस टॉपिक मिलता है, और टेंस और वर्ब का जो टॉपिक है 99% सेम होता है। यहां पे मैं टेंस की बात करूं आपके सामने तो टेंस को इज इक्वल टू आप वर्ब कह सकते हो, यानी टेंस को आप वर्ब के बराबर खेल सकते हो, यानी टेंस और वर्ब में कोई अंतर नहीं हो सकता, यानी दोनों को आप इक्वल कह सकते हो। यानी टेंस के साथ आप वर्ब को मिला सकते हो, यानी टेंस प्लस वर्ब बराबर एक टॉपिक बन के आपके निकल जाएगा, जिसको आप जो है time and tense कहते हो। तो टेंस प्लस वर्ब, यानी टेंस का 90% पार्ट जो होता है वो वर्ब में होता है, ये दोनों इक्वल होते हैं। अब प्रश्न उठता है कि हमने कह दिया कि टेंस बराबर अगर वर्ब है, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब है कि वर्ब का बेसिक ज्ञान लेना पड़ेगा। तो वर्ब का जो बेसिक ज्ञान है, समझिए गौर से, मैं प्रूफ कर रहा हूं कि दो ही तरह के कैसे होते हैं टेंस। तो आप बताइए, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, बहुत सारे लोग, बहुत सारे टीचर्स इसको बेस फॉर्म भी बोलते हैं, बहुत सारे लोग इसको वी जीरो भी बोलते हैं, बोलते हैं बेस फॉर्म है, जीरो फॉर्म है। हाँ भाई, जो डिक्शनरी में वर्ब मिलता है ना, उसी को हम वर्ब का पहला रूप कहते हैं। डिक्शनरी का जो भी वर्ब होता है वो वी वन होता है। हमने बोल दिया वी वन, हमने बोल दिया वी टू, हमने बोल दिया वी थ्री, हमने बोल दिया वी फोर, हमने बोल दिया वी फाइव। समझिए बढ़िया से, V one, V two, V three, V four, V five. अब आपको एक इसका एग्जाम्पल देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे हमने बोला गो, समझिए बढ़िया से, हमने बोल दिया वेंट, हमने बोल दिया गॉन, हमने बोल दिया गोइंग, हमने बोल दिया गोज। समझिए बढ़िया से बच्चे, हमने यहां पे और वर्ड ले लिया, हमने बोल दिया कट, हमने बोल दिया सी यू टी कट, हमने बोल दिया कट, हमने बोल दिया कटिंग, हमने बोल दिया कट्स। बड़ा प्यार से सिखाऊंगा, समझने का प्रयास करना। मेरा मुद्दा है पढ़ाना नहीं, आपको सिखा देना। यहां मुद्दा है बेटा verb V1, V2, V3, V4, V5। हमने कहा कि टेंस दो ही होते हैं। मुझे जरा सोच कर जल्दी रिस्पॉन्स दो कि बोलो V1 एक गो और कट V1 है कि नहीं। इसी को V0 बोलो, बेस फॉर्म बोलो, V1 बोलो, एक ही चीज है। तो V1 बोला गो और कट, बोलो V1 को हम कहते क्या है सर? तो बोलो जल्दी से V1 को प्रेजेंट बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं। यहां तक तुमने छुपा लिया, इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, मैं एक एक कर सिखाता हूं आपको। हमने लिखा V1, बोलो लिखा कि नहीं लिखा? यस और नो बोल, लिखा V1। बोलो V1 को आप प्रेजेंट फॉर्म कहते हो कि नहीं कहते हो? जहां भी V1 लिखा होता है बताओ प्रेजेंट टेंस होता है कि नहीं होता है। V1 का मतलब प्रेजेंट फॉर्म है कि नहीं? आई गो, यू गो, मैं जाता हूं, आई गो, तुम जाते हो, यू गो, बोलो प्रेजेंट होता है कि नहीं होता है? बोलो V1 को तुम फर्स्ट फॉर्म कहते हो कि नहीं कहते हो? यानी V1 को आप फर्स्ट फॉर्म कहते हो, राइट बच्चे? First form of the verb क्या कहते हो इसको? First form of the verb, first form of the verb, यानी जो V1 है वो वर्ब का पहला फॉर्म है। इसी V1 को आप, इसी V1 को आप प्लूरल फॉर्म भी कहना, क्या कहना? प्लूरल फॉर्म। ध्यान दीजिए बच्चे, plural form of the verb. ध्यान दीजिए, मैं आपको वो बेस सिखा रहा हूं V1 कहां होता है। तो बोलो V1 को प्रेजेंट फॉर्म कहते हैं, V1 को first form of the verb कहते हैं, V1 को plural form of the verb कहते हैं। प्रश्न उठता है कि सर V1 का यूज कहां करते हैं? अगर कोई पूछे आपसे कि V1 का यूज कहां होता है, तो आज के बाद कहना कि V1 का यूज सिंपल प्रेजेंट टेंस में करते हैं। कहां करते हैं बेटा? सिंपल प्रेजेंट टेंस में करते हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में करते हैं। कोई पूछे कि सर V1 का यूज हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में करते हैं सर, तो V1 का सर स्ट्रक्चर क्या होता है? तो आप सिखाना बच्चे कि V1 का स्ट्रक्चर सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद वर्ब का first form plus other word का प्रयोग करना। तो बताओ V1 प्रेजेंट फॉर्म हुआ कि नहीं हुआ? अगर मैं बोलूं सब्जेक्ट V1, अब हमने कहा V1 को प्लूरल कहते हैं, पहला फॉर्म है, प्रेजेंट फॉर्म है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में प्रयोग होता है। तो मुझे बताओ ये सब्जेक्ट अगर V1 तुम्हारा PLU प्लूरल है तो बताओ बेटा ये सब्जेक्ट भी PLU प्लूरल होगा कि नहीं होगा? अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तब ना वर्ब प्लूरल लेगा। एक बात समझ में यहां पे ये आया सर कि V1 का प्रयोग तब करें, कहां कहां ध्यान है, यहां देखो ना फटाफट। अगर सब्जेक्ट तुम्हारा प्लूरल होगा इसका मतलब कि सब्जेक्ट प्लूरल में V1 लगाएंगे। अब बहुत बच्चा पूछ रहा है सर प्लूरल क्या होता है? भाई अकेला है तो सिंगुलर, एक से ज्यादा है तो प्लूरल, अकेला है तो सिंगुलर, दुकेला है तो प्लूरल। जैसे पेन एक है तो सिंगुलर, पेन्स हो गया तो प्लूरल, राम अकेला तो सिंगुलर, राम एंड श्याम मिल गया तो प्लूरल।
समझ पा रहे हो ना? बॉय अकेला प्लूरल, बॉयज हो गया तो प्लूरल, बॉय एंड गर्ल हो गया तो प्लूरल। तो सब्जेक्ट अगर प्लूरल होगा ना तो we one का प्रयोग करना। यहां तक स्क्रीनशॉट लिया, यानी हमने कहा we one, एक वर्ड बोला हूं we one के बारे में। कोई व्यक्ति पूछे, someone asked you what is V one, you can say V one is the first form of the verb, V one is the plural form of the verb, V1 is the plural form, V1 is the first form, V1 is the present form, and the use of the V1 is simple present tense and the structure is subject plus V1 plus other word, right? अब जब बोर्ड पे ध्यान नजर टिकाए रखिए, इसको मैं मिटा रहा हूं बेटा। देखो अब देखो बोर्ड पे हमने कहा इसका यूज, आपने देखा subject plus V1 plus other word. अभी मैं टेंस स्टार्ट नहीं किया हूं, अभी टेंस का इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। जब टेंस पढ़ाऊंगा तो भूकंप आएगा, जब टेंस पढ़ाऊंगा तो ज्वालामुखी फूटेगा। अभी तो सिखा रहा हूं subject plus V one plus word, अभी टेंस पढ़ाया कहां हूं। अब हमने सब्जेक्ट की बात कहा, अब बोलो सब्जेक्ट के बाद यानी सब्जेक्ट प्लूरल तो we one भी प्लूरल। अब बोलो प्लूरल के लिए क्या बोले, दे बोल दो, यू बोल दो, हमने बोला ही एंड she बोल दो, हमने कहा राम एंड श्याम कह दो। अब बोलो कि सारे के सारे सब्जेक्ट प्लूरल हैं कि नहीं है। मुझे टेंस नहीं आता, हिंदी नहीं आता, सिंपल अंग्रेजी आता है। अब बताओ बोलना भी आसान, लिखना भी आसान, एग्जाम भी आसान। ता ते ती नहीं पढ़ाऊंगा मैं तुमको कि जिसके अंत में ता है, ती है, ते है, प्रेजेंट टेंस, गलत कॉन्सेप्ट। ये ता ते ती से अंग्रेजी नहीं आएगा, वापस वहीं आऊंगा। एक एग्जाम्पल दिया हूं, टेस्ट में कल शुरू होगा। एक we one की बात कर रहा हूं और यहीं से अंग्रेजी आज से अभी से बोलना भी आएगा, एग्जाम क्वालिफाई करना भी आएगा। हमने कहा दे, अब बताओ कि दे प्लूरल है कि देखो थोड़ा बहुत तो बेसिक ज्ञान चाहिए। कहोगे सर एकदम जीरो है सर, कोई बात नहीं, यूट्यूब पर हमने 500 वीडियो डाला है, आप शुरू से देखिए कि सर ने सब्जेक्ट कहाँ पढ़ाया है, सर ने पर्सन कहाँ पढ़ाया है। अगर नहीं पढ़ा दोबारा यहाँ पे आएगा फिर पढ़ा दूंगा। आप 10 दिन लगातार बने रहो, आपको सिखा कर छोड़ूंगा अंग्रेजी। जो मैं कर रहा हूं आप कंटिन्यू पढ़े रहो, हर चीज आ जाएगा रास्ते में, सब सिखा दूंगा। हमने कहा दे, बस इतना बताओ कि दे का मतलब एक आदमी नहीं ना होता है, एक से ज्यादा लोग होता है ना। यू का मतलब तुम, और यू और आई, अभी अभी बताता हूं, पर्सनल पढ़ाऊंगा। यू और आई आजीवन प्लूरल, यू और आई आजीवन प्लूरल, कुछ कंटेक्स्ट में होते हैं अलग, वो पढ़ाऊंगा आपको अलग से, ठीक है। फिलहाल मान लो इतना। ही एंड सी, ही अकेला सिंगुलर, शी अकेला सिंगुलर, दोनों मिल गए, हो गया प्लूरल। यहां पे देखो हमने कहा राम एंड श्याम, राम अकेला सिंगुलर, श्याम अकेला सिंगुलर, दोनों मिल गए, हो गया प्लूरल। अब देखो इसके साथ डरो मत, एक काम हुआ सिर्फ सब्जेक्ट का, अब इसके साथ we one लगा सकते हो तुम। अब we one के लिए क्या करें सर, दुनिया का कोई वोकैबुलरी हो वर्ब होना चाहिए, दुनिया डिक्शनरी का कोई वर्ब ले लो, इन सब के साथ लगा दो, इन सब के साथ लगा दो। तुम लिख दो डांस, तुम लिख दो स्लीप, तुम लिख दो गो, तुम लिख दो ईट, जो मन करता है भैया बोलो, डरने की जरूरत नहीं है। ऑब्जेक्ट जो लगाना है लगा दो, अदर वर्ड, टेंशन किस बात का। They dance, you sleep, he and she go, Ram and Shyam eat, है ना, Ram and Shyam dance, he and she go, you sleep, they eat, जो मन करता है बोलो। डिक्शनरी के सारे वर्ब यहाँ पे आ जाएंगे। तो बोलो मुझे ये समझाओ कि we one, अभी टेंस नहीं, अभी टेंस शुरू नहीं हुआ है, टेंस से पहले थोड़ा सा बेसिक के साथ टेंस जब पढ़ाऊंगा तो एक अलग मजा आएगा। पहले मुझे ये बताओ कि we one समझ में आया कि नहीं आया। तो मुझे ये प्रूफ करिए कि we one को फर्स्ट फॉर्म बोलते ही नहीं बोलते। अभी मैं क्या प्रूफ कर रहा था, टेंस दो होते हैं, प्रेजेंट और पास्ट, फ्यूचर नामक टेंस नहीं होता, उसी को प्रूफ कर रहा हूं। तो बोलो क्या ये जो we one पढ़ा रहा था, क्या ये we one future होता है कि प्रेजेंट होता है? प्रेजेंट होता है ना। चलिए अभी फ्यूचर नहीं आया है, अब चर्चा करते हैं we to की तरफ। वापिस यहाँ पे आइए, जो मैं आपको पढ़ाया था यहीं पे वापस फिर से आइए। देखिए टेंस में we one पढ़ा दिया हमने, यानी we one को हम बेस फॉर्म फर्स्ट फॉर्म कहते हैं, ये समझ में आ गया। अब हम चलते हैं we to की तरफ। क्या we to future है? कहोगे ना सर, we to तो पास्ट होता है। प्रूफ करते हैं सर, प्रूफ कर देखते हैं फटाफट, जल्दी से इसको प्रूफ करते चेक करते हैं कि भाई we to क्या होता है। मैं बात करूं आपके सामने we to का, देखिए बोर्ड पे we to, we to को आप जब मुझे बताना वर्ब का सेकंड फॉर्म है कि नहीं। आपने कहा कि वर्ब सर वर्ब का सेकंड फॉर्म है सर, राइट, वर्ब का सेकंड फॉर्म है सर, राइट, ये we to second form है। आप मुझे बताओ कि we to past form है कि नहीं है? पास्ट फॉर्म है सर, बिल्कुल सही कहा। आप मुझे बताओ कि we to past form है तो प्रश्न उठता है कि ये सिंगुलर है कि प्लूरल है? ये we to तुम्हारा सिंगुलर है कि प्लूरल है? मैं बेटा कमेंट नहीं ले रहा आपका, कोई बात नहीं, आप सारे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हो, लेकिन मैं आपका कमेंट नहीं ले पा रहा हूं, है ना। आप कमेंट के लिए मैं क्षमा चाहूंगा आपसे, मैं बाद में पढ़ूंगा। आज मैं अभी आपका कमेंट नहीं, मैं बाद में पढ़ लूंगा कमेंट आपका, और फिर अच्छे अच्छे कमेंट का अच्छे अच्छे जवाब दे दूंगा, राइट। मैं ही तो जवाब देता हूं, और कौन जवाब देता है मेरा, ठीक है। तो मैं बाद में जवाब दे दूंगा। आप सभी अच्छे बच्चे हो, बस बोर्ड पर ध्यान दो। ये बेसिक्स है, मैं उन बच्चों को भी पढ़ा रहा हूं जो जिनको आता है, जिनको नहीं आता उनको भी पढ़ा रहा हूं। आपके कमेंट मेरे लिए बहुत सराहनीय है, बाद में कमेंट करना, मैं सबका जवाब दूंगा और बड़े प्यारे प्यारे जवाब दूंगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं, हमने कहा सेकंड फॉर्म है we to, past form है। मुझे गप करना नहीं आता बेटा, मुझे पढ़ाना आता है। मेरे बच्चे कहते हैं कि सर आप डेमो क्लास जो है नहीं लेते, आप सिर्फ पढ़ाते हैं। मैं कहता हूं मुझे सिर्फ बच्चों को सिखाना आता है, पढ़ाना आता है। मैं दिल से दिल जोड़ना चाहता हूं, मैं एक्स्ट्रा टर्म नहीं करना चाहता। आज भी जो काम कर रहा हूं बिल्कुल जड़ से काम कर रहा हूं। मेरे अंदर ये नहीं है कि बच्चों को क्या पढ़ाना, मैं कहता हूं कि बच्चों को सिखाना है, पढ़ाना नहीं है। I don't want to teach you, just I want to make you speak, make you write, make you speak. मैं चाहता हूं आपको सिखा दूं, just I want to make you learn, I don't want to teach you. मैं पढ़ाना नहीं चाहता, मैं चाहता हूं आपको सिखा देना। पढ़ाने के लिए तो आप बचपन से पढ़ ही रहे हो, स्कूल में कॉलेज में तो पढ़ ही तो रहे हो, स्कूल को हमेशा आराम करो। मैं आपको सिखाने का टेंस में थोड़ा टाइम लगेगा, हर दिन आपको कंटिन्यू रहना पड़ेगा।
समझ पा रहे हो ना? ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है, ये ऑन गोइंग प्रोसेस है, कंटिन्यूअस आपको लगा रहना पड़ेगा तभी काम चलेगा बढ़िया से। We to की बात कहा, it is the second form of the verb, it is the past form of the verb. अब एक मजे की बात बताऊं, we to में चुपके सुन लो, V two no singular no plural, यानी we to एक ऐसा वर्ब है जो नो सिंगुलर नो प्लूरल, यानी जो we to होता है ना बेटा, ये ना तो सिंगुलर ना ही प्लूरल, यानी we to पर सिंगुलर प्लूरल का असर नहीं। पहले ही कह दिया पास्ट फॉर्म है, अब जब पास्ट फॉर्म है तो फ्यूचर तो है ही नहीं, इसका मतलब we one भी फ्यूचर नहीं और we to भी फ्यूचर नहीं। अब देखो दो, अभी दो ही टेंस आया है, एक प्रेजेंट टेंस आया, एक पास्ट टेंस आया, लेकिन अभी तीन फॉर्म, तीन वर्ब और है, चेक कर लेंगे उसको आगे। तो मुझे बताओ past form no singular no plural, अब आपके सामने अंग्रेजी बोलने का रास्ता खुल गया, अंग्रेजी में तूफान मचा सकते हो आप। कैसे सर? देखिए बोर्ड पे, इसको मिटा दूं फटाफट, याद कर लो। V two is the second form, no singular no plural, past form. कम वापस आइए, आज का दिन कौन सा दिन है? Today is, it is Monday today, आज मंडे है ना? हाँ, तो बढ़िया से पढ़ाई करो आज, यहाँ ध्यान दो। चलो बोर्ड पे इसको मिटाता हूं मैं। अब देखिए हमने कहा V two no singular no plural. अब प्रश्न उठता है सर यूज कहां करेंगे इसका? यूज करना बेटा सिंपल पास्ट टेंस में। कहां यूज करना? Simple past tense. जिस प्रकार V1 का यूज सिंपल प्रेजेंट में किया, उसी प्रकार V2 का यूज सिंपल पास्ट टेंस में करना। सर इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सर स्ट्रक्चर होता है बेटा सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म लगाना और अदर वर्ड लगा देना। अभी टेंस नहीं पढ़ा रहा हूं, ये टेंस का झलक है भी नहीं है, अभी तो टेंस से पहले का ज्ञान है V2 क्या होता है। तो बोलो S plus V two other word, ये सिंपल पास्ट टेंस का स्ट्रक्चर हो गया। भाई V2 होता क्या सर? तो V2 no singular no plural, no singular no plural को V2 कहते हैं। ना ही सिंगुलर ना ही प्लूरल, ना ही सिंगुलर ना ही प्लूरल। तो V2 come on, V2 ना तो सिंगुलर ना ही प्लूरल, ना तो होता है सिंगुलर ना ही होता है सिंगुलर। टेंशन खत्म। अब खत्म टेंशन है तो बोलो अंग्रेजी, लिखो अंग्रेजी, अंग्रेजी से खेलो, टेंशन आसान। सब्जेक्ट में जो मन करता है डाल दो भैया, आई मन करता है आई लिखो, ही मन करता है ही लिखो, दे मन करता है दे लिखो, राम एंड श्याम मन करता है राम एंड श्याम लिखो। बोलो ये बात समझ में आया कि नहीं? शी मन करता है शी लिखो, लता मन करता है लता लिखो, जो मन करता है सब्जेक्ट में डालो। आज से डरो मत, अभी अभी बोलो अंग्रेजी, अभी बोलो अंग्रेजी। इसके साथ बस तुमको वर्ब का फॉर्म याद होना चाहिए। एक ही चीज रिक्वायर्ड है यहां, और वो रिक्वायरमेंट is what? एक ही चीज को वर्ब का फॉर्म याद होना चाहिए। भाई ये काम तो तुम्हारा है, अब तुम्हारे दिमाग में जाके तो मैं नहीं कुछ काम कर सकता ना, ये काम तो खुद से करना पड़ेगा कि वर्ब का फॉर्म तो याद करना ही पड़ेगा।
लॉकडाउन टूट जाए ना, जब आप जब हो जा तो दिल्ली एक बार आ जियो, सामने सामने पढ़ा के दिमाग में सीधा डाल देता हूं मैं, पढ़ाता नहीं हूं, सीधा यहां से निकलना शुरू हो जाता अंग्रेजी लिखना। एग्जाम में बच्चे ऐसे ही पास कर जाते हैं। यहां हमने कहा कि सब्जेक्ट यहां पे जो भी हो, आई हो, ही हो, दे हो, राम एंड श्याम हो, कुछ भी सब्जेक्ट हो, टेबल हो, चेयर हो, बेंच हो, दुनिया का कोई सब्जेक्ट हो, डरो मत, किसी के साथ तुम वर्ब का सेकंड फॉर्म लगा दो भैया। कहोगे सर सेकंड फॉर्म ऐसे लगा दें, भाई तुम खड़े हो, प्रेजेंट है, एक सेकंड जो बीत गया और हजारों साल तक जो बीत गया, सब पास्ट, सब पास्ट। कैसे सर? अब हमने कहा कि मैं तुमसे मिला था, मैं तुमसे मिला था, मैं तुमसे मिला, हमने बोला आई मेट, अब अदर वर्ड में लिख दो ना भाई you, I met you, they met you, Ram and Shyam met you, she met you. अब देखो मैं बोल के दिखाता हूं, आप मेरे साथ दोहराना, कितना सिंपल पास्ट आसान है। मैं वहां गया था, I went there, तुम वहां गए थे, बोलो फटाफट, डरो मत, डरोगे अंग्रेजी डरा देगा। अब बेटा मैं अभी टेंस शुरू नहीं किया हूं, मैं चाहता हूं आपको कंफर्ट करा देना, आपके लेवल पर एकदम कंफर्टेबल हो, आप अंग्रेजी से डर हटा दो, अंग्रेजी आसान हो जाएगा। बहुत बच्चे कहते हैं कि सर जो है ना बहुत बेसिक कम, बेटा कुछ कोई कमजोर मजोर नहीं, मेरे साथ प्रयास करो, मैं हिंदी बोलूंगा आप अंग्रेजी बोलना। मैं वहां गया था, हाँ I went there, तुम वहां गए थे, you went there, लता गई थी, लता। अब इसमें डर खत्म ना भाई, लता हो, सीता हो, गीता हो, मिता हो, रीता हो, मैं हूं, तुम हो, कुछ भी हो, सबके साथ वेंट लगेगा। जब टेंस का झमेला ही खत्म हो गया, सबके साथ भी टू लगेगा। मैं वहां, मैं कल तुमसे मिला था, I met you yesterday, तुम कल मुझसे मिले थे, you met me yesterday, Sita कल मुझसे मिली थी, सीता मेट मी यस्टरडे, कुछ भी। मैं कल वहां गया था, I went there yesterday, तुम कल वहां गए थे, you went there yesterday, Lata गई थी, दे वे लोग गए थे। अब आसान लग रहा है अंग्रेजी, लग रहा है ना? इस तरह से यानी we to आप किसी भी टेंस में लगा सकते हैं, सॉरी we to आप सिंपल पास्ट टेंस में कभी भी लगा सकते हैं, डरने की आवश्यकता नहीं है। इसका मतलब है कि we one समझ में आया, we to समझ में आया। अब चेक करते हैं we three क्या होता है। बोर्ड पे आप टिके रहिए ना, अंग्रेजी के तो पानी बना दूंगा मैं। देखिए बोर्ड पे अब हमने फिर वापस दिखा दूं आपको, यानी कि हमने आपको क्या क्या पढ़ा दिया। हमने सिखाया we one क्या है, टेंस की बात कर रहा था, टेंस बराबर वर्ब, अब वर्ब बोलो we one है ना, we to सिखा दिया। अब देखते हैं we three क्या होता है भैया, इसको जरा चेक कर लें कि होता क्या है। फटाफट जल्दी से मैं भी इसको चेक कराता हूं। ये देखिए बोर्ड पे इसको चेक करा ही लेता हूं फटाफट। We three की बात करूं, अब मुझे सोचकर बोलो we three बोलो ये फ्यूचर है क्या? नहीं ना, मैं बस उसी को प्रूफ कर रहा हूं time and tense में कि होता क्या है। तो we to भी, ये we three भी, ये कभी भी फ्यूचर नहीं हो सकता। यानी we three को हम कह सकते हैं परफेक्ट फॉर्म। ध्यान दीजिए, इसको आप परफेक्ट फॉर्म बोलते हो, इसको और क्या बोलते हैं सर? परफेक्ट फॉर्म है सर। परफेक्ट फॉर्म को और क्या बोलते हैं सर? तो यह पता है क्या, फिनिश्ड एक्शन है।
फिनिश्ड एक्शन है। और पता है क्या है, ये फिनिश्ड एक्शन के साथ साथ परफेक्ट फॉर्म के साथ साथ पता क्या है, यह भी नो सिंगुलर नो प्लूरल, यानी नो सिंगुलर नो प्लूरल, यानी कि we three भी आपका सिंगुलर प्लूरल का टेंशन नहीं देता। दुनिया का कोई सेंटेंस हो, अगर एक्शन फिनिश्ड हो तो आप we three का प्रयोग कर सकते हैं। अब we three के प्रयोग करने की इसको मिटा दूं फटाफट, इसका मैं यूज दिखाऊंगा और स्ट्रक्चर दूंगा मैं फटाफट जल्दी से। सबसे पहले देखें इसका यूज और स्ट्रक्चर क्या है। तो देखिए पहला इसका जो यूज है वो है प्रेजेंट परफेक्ट में, प्रेजेंट परफेक्ट, और इसका स्ट्रक्चर होता है subject plus has have plus V three plus other word. आप प्रश्न उठता है कि सर हैज हैव तो हुआ ना, भाई we three का कोई असर नहीं पड़ेगा, ये हैज सिंगुलर होगा तो हैज लगाना, प्लूरल होगा तो हैव लगाना, we three को टेंशन नहीं है। राम के साथ V three, Ram has gone, I have gone, you have gone, तो गॉन पे अंदर नहीं पड़ेगा, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो। ये हैज हैव का एक ऑक्सिलरी वर्ब है जो फिनिश्ड एक्शन को शो करता है। इसकी चर्चा मैं टेंस में करूंगा, जब आपको टेंस पढ़ाऊंगा तब, अभी मैं आपको टेंस नहीं पढ़ा रहा, इस बात ध्यान दीजिए। दूसरा कह सकते हैं कि past perfect, past perfect subject plus had plus V three. तीसरा कह सकते हैं future perfect, future perfect subject plus will shall have plus V three plus other word. Screenshot ले लिया फटाफट, चलिए आगे बढ़ते जल्दी से। ये present perfect, past perfect, future perfect. I have gone, I had gone, I will have gone. इसकी चर्चा मैं टेंस पढ़ाऊंगा तो आया करूंगा। अभी मैं वर्ब की फॉर्म दिखा रहा हूं, फटाफट जल्दी से आगे बढ़ते हैं। इसको मैं मिटा रहा हूं, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। जल्दी से पढ़ते हैं, देखते हैं हमने पढ़ाया आपको। मेन पढ़ाने का मेरा मुद्दा क्या है वो समझिए बोर्ड पे। मेरा मुद्दा है कि we one क्या है, we to क्या है, we three क्या है, we four क्या है। अब हमने वर्ब का तीन फॉर्म पढ़ाया, अब देखते हैं we four की तरफ कि भाई ये we four क्या होता है। जल्दी से फटाफट चेक करते हैं कि we four क्या होता है। देखिए बोर्ड पर जल्दी से आपको समझ में आ जाएगा कि we four क्या होता है। मेन मुद्दा हम लोगों को टेंस पे वापिस आना है। अब टेंस की बात करें, we four की बात करें तो we four को कह सकते हैं कि it is the continuous form. It is the continuous का मतलब क्या होता है, आप कह सकते हो it is the ING form of the verb, यानी कि we four को आप आईएनजी फॉर्म भी कह सकते हो। आईएनजी का मतलब होता है इसमें आईएनजी लगा होता है। We four को भी आप कह सकते हो no singular and no plural, इसको भी आप कह सकते हो no singular and no plural, यानी we four continuous form है, no singular no plural form है, यानी इसको आप फॉर्म भी कहते हैं। ये सब आपको बेसिक ज्ञान होगा। जल्दी से मिटाता हूं, स्ट्रक्चर देता हूं आपको। आपने नाम सुना होगा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का नाम सुना होगा, इज एम आर के साथ, subject plus is am are plus verb का फोर्थ फॉर्म अदर वर्ड, ये पहला इसका यूज है। यानी कि वी फोर पर कोई असर नहीं पड़ेगा, चाहे सब्जेक्ट कुछ भी हो जाए, I am going, you are going, he is going, तो आई होगा तो पता ही गोइंग होना है, ऐसा नहीं कि I am going हुआ तो यू आर कमिंग हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वी फोर चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो। हाँ, इज एम आर अलग बात है कि सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो इज लगाना, प्लूरल होगा तो आर लगाना, आई होगा तो एम लगाना, इतना आपको पता होगा। खैर एनीवे चर्चा करेंगे आगे जब टेंस पढ़ाएंगे तब। अभी मैं टेंस नहीं पढ़ा रहा, अभी मैं वर्ब पढ़ा रहा हूं। वर्ब का बेसिक बीच में आ गया, टेंस पढ़ाने बीच में आ गया, तो मैं हर चीज को लेकर चल रहा हूं ताकि किसी बच्चे को कहीं दिक्कत ना हो। दूसरी बात करें past continuous, past continuous subject plus was were plus V four other word. तीसरी बात करें हम लोग future continuous, future continuous subject plus will shall be plus V four plus other word. ये कौन सा हो गया? फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस। इसको मैं स्क्रीनशॉट ले लो आप फटाफट। यानी यहां भी आपने चेक किया, यहां भी कहीं कहीं वर्ब का फॉर्म, ये टेंस क्या था तो प्रेजेंट था, या आपको कहीं ना कहीं पास्ट था, आपको सर फ्यूचर आया सो, तो ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस नहीं है। यहाँ पे टाइम की बात मैं कर रहा था, यहाँ पे मैं बात कर रहा था आपके लिए, यह भी कॉन्टिन्यूअस की बात कर रहा है। अब मैं बात करूं वी फाइव की, बोर्ड पर टिकाए रखें। वी फाइव का मतलब हो गया बच्चे कि यह क्या है भाई, तो यह भी वी फाइव को हम प्रेजेंट बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, वी फाइव को प्रेजेंट बोलते हैं, इसको एस ई एस फॉर्म भी बोलते हैं, ठीक है बच्चे। इसको आप एस ई एस यानी वी फाइव का मतलब होता है कि जिसमें एस ई एस लगा होगा, यानी कि कह सकते हो कि वी वन प्लस एस या ई एस बराबर वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, राइट। और वी फाइव कह सकते हो कि यह सिंगुलर फॉर्म होता है, singular form of the verb, यानी जो V1 है, V5 है ना, ये सिंगुलर फॉर्म होता है। अब V1 क्या होता है? प्लूरल, और V5 क्या होता है? सिंगुलर। उसी V1 में आपने एस एस लगा दिया तो बन गया सिंगुलर, यानी कि सिंगुलर प्लूरल का कॉन्सेप्ट दो ही वर्ब में होता है, V1 में और V5 में। आई होप यहां तक आपको समझ में आ रहा होगा। यहां तक आपने उतार लिया, कॉपी कर लिया होगा, समझ में आपको आ रहा होगा। फटाफट इसको मिटाते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहां तक समझ में आपको आ गया। यानी बिंदु हम लोग क्या था, पॉइंट क्या था वो समझिए। पॉइंट ये था कि भाई V1 क्या होता है, पॉइंट था V2 क्या होता है, पॉइंट था V3 क्या होता है। ये देव फॉर्म में था। हमने यहां तक आपको सिखाने का प्रयास किया कि भाई V1 क्या था, We to क्या था, वी थ्री क्या था, वी फोर क्या था, वी फाइव क्या था। ये पांच फॉर्म समझ में हम लोगों को आ गया। इसका मतलब हमने कहा था आपको कि V one present, V two past, V three perfect, perfect का मतलब ऑलमोस्ट पास्ट, वी फोर कॉन्टिन्यूअस जो काम चल रहा है, और वी फाइव फिर से एक बार प्रेजेंट। यानी कि टेंस बराबर वर्ब और टेंस बराबर वर्ब, यानी वर्ब दो ही तरह के होते हैं, एक प्रेजेंट होते हैं और एक पास्ट होते हैं। फ्यूचर नाम का कोई वर्ब नहीं था। जिस प्रकार वी वन प्रेजेंट था, वी फाइव प्रेजेंट था, बाकी पास्ट और परफेक्ट का बात कर रहा था। परफेक्ट भी कहीं ना कहीं पास्ट की बात करता है, कॉन्टिन्यूअस भी कहीं ना कहीं प्रेजेंट की बात करता है। यानी कि फ्यूचर नाम का कोई वर्ब नहीं होता, फ्यूचर नाम का कोई टेंस नहीं होता। तो टेंस दो ही प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट या पास्ट। और time tense जो होते हैं, ये जो टाइम, टाइम जो होता है वो टाइम तीन प्रकार का, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। इन दोनों को मिलाकर के बनाया गया time and tense. इन दोनों को मिलाकर बनाया गया time and tense. जैसा कि हमने कहा था कि time, the word time is always concern with the meaning of the sentence. यानी टेंस टाइम जो है ये सेंटेंस के मीनिंग को दिखाता है। अगर मैं एक बात यहां पे करूं आपके साथ और बात ये करने का प्रयास करूं कि बच्चे अगर आप किसी time and tense की बात आपके सामने मैं कर रहा हूं, अगर मैं time and tense की बात करूं, बोर्ड पर ध्यान दीजिए, अगर मैं time and tense की बात करूं, time and tense की बात करूं तो time shows meaning and tense shows structure, यानी time and tense स्ट्रक्चर और मीनिंग को शो करता है। तो इन्हीं दोनों को मिलाकर के एक नया चैप्टर time and tense का निर्माण होता है कंपनसेशन थ्योरी के तहत, और तब आपको time and tense समझ में आएगा। जब आपने वर्ब का बेसिक लिया, अब आप इसी तरह से जब आगे बढ़ते रहोगे तो time and tense में फिर बताऊंगा कि कैसे दोनों को मिलाया गया। टाइम दिखाता है तीन, प्रेजेंट भी दिखाता है, पास्ट भी दिखाता है और फ्यूचर भी दिखाता है। और टेंस जो है वो क्या दिखाता है भाई, तो टेंस दिखाता है स्ट्रक्चर को और टेंस दिखाता है वर्ब को, यानी कि मीनिंग को ना शो करके स्ट्रक्चर और वर्ब को दिखाता है। तो इन दोनों को मिला करके हम लोगों को मिलाना पड़ेगा, जिसको कंपनसेशन थ्योरी कहते हैं। इसके तहत हम लोगों को time and tense शुरुआत करना होगा। अभी मैं आपको धीरे धीरे, रात का समय है, धीरे धीरे आराम आराम से मैं आपको सिखा रहा हूं। इसके बाद फिर से मैं स्टार्ट करूंगा, कल फिर हम लोगों को मिलना होगा time and tense. थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, मैं हवाबाजी नहीं करता कि तीन दिन में टेंस खत्म, दो दिन में टेंस खत्म, समझ में आना कुछ नहीं, जल्दी वाला कोई काम नहीं, बड़े आराम से सीखिए। पूरा क्लास में पढ़ाऊंगा, मैं बीच में कोई कमेंट भी नहीं ले रहा आपका। अभी चलते चलते कोई कमेंट दिलाना चाहता हूं, दिला दो कमेंट, मैं और बीच में कोई कमेंट नहीं लेता, सीधा मैं पढ़ाने फोकस करता हूं ताकि मेरा माइंड डाइवर्ट ना हो। बहुत बढ़िया, आप सभी अच्छे बच्चे हो और बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो। कल कब क्लास होगी सर? बेटा डेली रात को नौ बजे सेम टाइम पे आऊंगा, डेली रात को नौ बजे। एक चैनल मेरा और है जिस पे आप पढ़ सकते हो, शाम को सात बजे भी डलता है, अभी दो दिन से नहीं डल रहा है, उसमें है DSL Spoken English, वहां जा सकते हो। एक चैनल और है बी तूफान, जिसपे मोटिवेशनल वीडियो डलता है ताकि आप इस लॉकडाउन में मोटिवेट हो सको, राइट। बी तूफान नाम का चैनल है, आप वहां भी देख सकते हो। और अगर जो बच्चा डिटेल पढ़ना चाहता है तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, जब भी बात हो आप बात कर सकते हो कि आपको क्या चाहिए, हर चीज़ मिलेगा। और बहुत जल्द दो दिन, चार दिन, पाँच दिन में मैं लाइव भी आऊँगा, अभी डेट अनाउंस नहीं किया हूँ, वहाँ भी आपको पढ़ाऊँगा। अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, सिखाने का मूड है मेरा, मैं सिखाना चाहता हूँ आपको, राइट। तो फिर से मिलते हैं हम लोग एक नए क्लास में नए अंदाज के साथ। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप पढ़िए, मैं पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। मुझे गुड स्टूडेंट चाहिए पढ़ने वाला। अगर मैं सिखाता हूँ, अगर आपको अच्छा लगता है मेरा वीडियो कि आप सब अच्छा से पढ़ाते हो, तो आप हर बच्चों की मदद करिए। मैं मदद आपकी कर रहा हूँ ना, उन बच्चों की मदद करिए। और जो बच्चे कहते हैं कि वीडियो नहीं मिलता ना, उनको सब्सक्राइब करवा दीजिए ताकि वीडियो उनको मिलता रहे। बहुत बच्चों को पता नहीं होता कि सब्सक्राइब करना पड़ता है, उनको मिलता रहे। किसी को दिक्कत हो तो आप कॉल करके व्हाट्सअप करिए। मैं धर्मेंद्र सर हमेशा आपकी मदद करूंगा, पढ़ाता रहूंगा, सिखाता रहूंगा, और भी सिखाने का प्रयास करता हूं मैं आपको। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह से पढ़िए और आप, आपके कमेंट मेरे लिए बहुत अच्छा लगता है। आ, मीना हाय सर, आप सबको ना बहुत बहुत हाय और बहुत बहुत बाय। ठीक है, फिर से कल मिले हम लोग एक बार फिर से। Thank you, it's all for today, bye bye.